यह देखाता है कि महाँ पर बहुत अंदर खाने बहुत कुछ चल रहा है वह उनका अंदूरी मामला है मैं उस पर कॉमेंट नहीं करूंगा हमारी पार्टी के अंदर अभी तो-तीन दिनों में लगाता तर्चाए हुई यहां हमारी सेकेर्टी भी है हम सब बहुत विस्तार से कुले मन से अच्छे वातावरण में और इन खबनों पे जो लोग प्लांड कराते हैं हमको नहीं जाना चाहिए हम सबने मिलकर जो पार्टी हिट में था उस द्रेने को लेने की कोशिश करी है बहुत जल्द हमारे घोशना हो जाएंगी किस पर कौन चुना बढ़ेगा लेका अब ही अम्रिता जी हमारी सेकेटरी हैं मुरारी जी मुल्ता जी हम सब यहां पर लोगों से बात कर रहे हैं कल की मीटिंग मैं समझता हूँ एक बहुत विशाल जनसभा होने जा रही है और जो संदेश प्रेंका जी का होगा उसको सुनने के लिए सबी कारे करता हूँ आम ज जुलकर सभा को बहुत कामियाब बनाएंगे मुद्दा चुनावों का है अब और हम यहां पर लोगों को यागरे करने जा रहे हैं कि पूरे छेतर ने हमेशा से ही कॉंगर्स पार्टे के साथ और यह कहना को यति शुक्ती नहीं होगी कि यहां पर यह कॉंगर्स का कर रहा ह है इसको हम लोग और मजबूत कैसे करें लेक्शनाइज न्यूज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अब रारुला करेमान दर्शिकोर राजस्तान में अश्योग चांद्रा को लेकर के इस वक्त चर्चा इस बात की हो रही है क्या विदान सवाच सबिधुर चुनाओं से पहले एक फर से वह सच्छिन फाइलेट को समर्थन में उतर सकते हैं क्या हो पूरी तरी किसे सचीन फाइलेट का साथ देते नज़र आ सकते हैं cya कि राजसेतान परदेश ने इस फिदान सबचंद्दान से पहले कई ऐसे नहृता हैं जिन को ले करके इस तरिक की इस्तिती बनती हुए नजरा रही है और कई बड़े सवाल भी खड़े के जा रहे हैं कि आखिरकार सचीन पाइलेट के बड़े पाद पर बड़े जिम्मेदारी पर जो लगतार हम चर्चाएं कर रहे हैं उस पर आखिरकार फैसला कब तक आएगा उस प की नेता भेंका जी की एक आमसबा है आप बुस्त हो चुके हैं और अचार सेता लगने के बाद पहली मीटिंग भ्रेंका जी की है और सिकराय में दौसा में वा ही है एक बहुत ही विशाल जन्सब होने जा रही है और इस पूरे छेत्र में पूरे जिले और संभाग में सब जगे कारेकरताओं में एक बहुत बढ़ा उत्सा है उनकी आने को लेकर अभी अम्रिता जी हमारी सेकरेटरी है यहां पर लोगों से बात कर रहे हैं कल की मीटिंग मैं समझता हूँ एक बहुत विशाल जन्सबा होने जा रही है और जो संदेश प्रेंका जी का होगा उसको सुनने के लिए सबी कारेकरता और आमजन नहां उतारू है इस छेत्र में हमेशा ही बड़ी मीटिंग होती आई है मुझे अची तरना याद है आज से करीब दो ड़ करने जा रहे हैं कि इस पुरे छेत्र ने हमेशा से ही कॉंगर्स पार्टे का साथ दिया है और यह कहना को अति शुक्ती नहीं होगी कि यहां पर एक कॉंगर्स का कढ़ रहा है इसको हम लोग और मजबूत कैसे कर पाएं इसका निर्देश कल प्रेंकर जिंको देखर जाएं उसको देखकर मुझे ऐसा लगता है कि ना तो सदन के अंदर ना सदन के बाहर जैपू ना दिल्ली में पीजेपी को परभाव छोड़ पाई है एर्सपी को मुद्दे को लेकर हम लोगों ने जो बाती अपनी 12 में कहीं थी उसका जवाब हमें मिला नहीं है हमने कहा था कि जो योजना बसुन्दा जी की सरकार में उसकी कल्पना करी गई उसको धरातल पर मुतार रहे हैं कि मोदी जी ने खुद अजमेर में आकर अपने मुझे कहा था कि यार्सपी को राश्ट्र को योजना भोशित करेंगे आज पूरे पांच साल बीट गए केन में पूर्ण भूम्बत की सरकार है पच्चेस सांचा लोग समार में भाजपा के हैं फिर भी आज तक बढ़ान मदीजी ने अपने वादे को पूरा नहीं किया जनता पूछने जाती है क्यूं कल भी हम सवाल पूछेंगे हम योजना को लाने के लिए खरवो रुपा खड़ कर रहे हैं लेकिन सरकार की जो बेरुखी है उसका जवाब जनता मांगेगी बरहाला चुनाव आ गए हैं तो जनता गुद्रनाय करना है कि कौन जन्हित कल्यानकारी योजनाओं को हम लोग बना रहे हैं हमाई सरकार ने पहुत अच्छ मेशा से इस दौसा जिले ने कौंगर्स को मजबूती दी है और संख्याबल देख लो या जनता में उत्सा देख लो यह जिला और यह इलाका कभी पिछे रहा नहीं है हम सबने जो चुनाव लाज थारा में मैं परदेश का अध्यक्स था लेकिन हमारा जो चुनाव का फेस्टा वह सामुझ में ने पूछ मरा था हम लोगों ने और अब भी मैंने बहुत मैने पर आज भी हम लोगों ने मिलकर चुनाज़ देख और हमारी जो एक जट्ता और त है सरफुर्वाल है खीस्तान है रोज सामने आ रहा है अभी टिकेट बाते हैं चालिस और जगड़ों में असी यह दिखाता है कि महां पर अंदर खाने बहुत कुछ चल रहा है वह उनका अंदूरी मामला है मैं उस पर कॉमेंट नहीं करूंगा हमारी पार्टी के अंदर देने को लेने की कोशिश करी है बहुत जल्द हमारे खोशना हो जाएंगी किस पर कौन चुना रहेगा लेकिन बीजेपी के अंदर जो यह सुरक्षा जहन में है वो सभाविक है मैं समझ सकता हूं क्योंकि हम लोग बड़े अच्छे तरीके से अपना मेनेफिस्टों बना र चुनाव होते हैं हर जगह एक सामुल लड़ता है आज हमारे पार्टी के अंदर यह बात सफस्ट हो चुकी है एक से सफस्ट किया है मिलका चुनाव लड़ेंगे और हर पार परिपार्टी इतिहास में रही हर प्रदेश में चुनाव लड़ने के पाद विदाइक जीत कर आ लेखने ca pics में राखने कि कौन कि पर बैटा बैट करना कर रहे हैं कि अशोग चांदरा परताब सिंखा चुल्यावास वापसी जो है सचीन पाइलेट के समर्थन में देखने को मिल सकती है और क्या राजस्तान में एक बार सचीन पाइलेट के नामंकन के बार जो लोगों का समून उनके साथ चल रहा है जो कल उन्होंने टांक विदान सबस अपने नामंकन फत्र को दाखिल किया उसके बात चर्चाएं इस बात की चल रही है कई ऐसी सीटें जहां पर सचीन पाइलेट अपना दबदबा दिखाते नजर आ सकते लेकिन शोग चांदना जैसे विदायकों का ख को बनों के लिए ने कुछना है नहीं हो कि अपने के लिए ने कुछना है नहीं हो कि